एटीएम से कैसे निकले पैसे? एटीएम की शुरुआत चॉकलेट वेंडिंग मशीन से हुई थी। क्यों हैरान हो गए ना आप? जी हाँ, ये सच है। चॉकलेट वेंडिंग मशीन तो बस आइडिया था, लेकिन सोच बहुत निराली थी। क्या आप जानते हैं ये आइडिया किसकी दिमाग की उपज है? जब पहले एटीएम की शुरुआत की गई थी तब किसी ने सोचा था कि पूरी दुनिया में पैंतीस लाख एटीएम इस्तेमाल किए जाएंगे। आज हम जिस एटीएम से जब चाहे तब पैसे निकाल लेते हैं, उसका नाम पहले एटीएम नहीं बल्कि बैंकोग्राफ था। एटीएम बनाने की आखिर जरूरत क्यों पड़ी और कैसे हुआ इसका आविष्कार, जानने के लिए आपको देखना होगा हमारा ये वीडियो। itihaasaurvikaas के इस एपिसोड में आज हम बात करेंगे एटीएम के इतिहास की, जानेंगे इसके बनने के पीछे की रोचक कहानी। जब पहली बार न्यूयॉर्क में एटीएम मशीन लगाई गई तब लोगों ने इसका उपयोग करने से इनकार कर दिया था, लेकिन बाद में कैसे ये पूरी दुनिया के लिए एक जरूरत बन गया, चलिए जानते हैं इसके बारे में। क्या आपको वो पुराने दिन याद हैं जब अपने ही बैंक अकाउंट से पैसे निकालने या पैसे जमा करने के लिए घंटों बैंक की लाइन में लगा रहना पड़ता था? फिर अचानक एटीएम आ गए और हम सब की परेशानी दूर हो गई। दरअसल एटीएम बनाने का आइडिया भी एक ऐसे ही व्यक्ति के दिमाग की उपज है जो घंटों बैंक की लाइन में लगकर परेशान हो चुका था। एटीएम की कहानी शुरू होती है लंदन में रहने वाले जॉन शेफर्ड बैरन की एक समस्या के साथ। समस्या जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि बैरन का जन्म उन्नीस सौ पच्चीस में भारत के पूर्वी राज्य मेघालय में हुआ था। जॉन शेफर्ड बैरन जब भी पैसे निकालने अपने बैंक जाते तो उन्हें घंटों लंबी लाइन में खड़ा रहना पड़ता। एक शाम नहाते हुए उन्हें अचानक उस चॉकलेट वेंडिंग मशीन का ख्याल आया जिसमें पैसे डालते ही चॉकलेट बाहर आ जाती थी। बस फिर क्या था, बैरन जुट गए एक ऐसी मशीन बनाने में जो चॉकलेट की जगह दे पैसे। बैरन ने एक ऐसी वेंडिंग मशीन बनाई जिसमें छह अंकों का एक पिन एंटर करने पर पैसे निकलते थे। लेकिन उनकी पत्नी ने कहा कि वो छह अंकों का पिन याद नहीं रख सकती, इसलिए बाद में पिन को बदलकर चार अंकों का किया गया। हालांकि तब उस मशीन में कार्ड का इस्तेमाल नहीं होता था, मशीन में चेक से पैसे निकाले जाते थे। इन चेक पर एक रेडियो एक्टिव पदार्थ लगा होता था जिसे मशीन पढ़ लेती थी। चेक लगाने के बाद पिन एंटर करना होता था।
सबसे पहली एटीएम मशीन लंदन के इनफील्ड में बार्कलेज बैंक में सत्ताईस जून उन्नीस सौ सड़सठ को लगाई गई। इस मशीन से सबसे पहले British comedy actor Reg Warne ने पैसे निकाले। उन्नीस सौ छियासठ में जेम्स गुडफेलो ने एटीएम टेक्नोलॉजी के लिए अपना पहला पेटेंट करवाया। इसमें चेक की जगह प्लास्टिक कार्ड का इस्तेमाल किया गया, जो आज भी जारी है। भारत में एटीएम की शुरुआत सिटी बैंक ने की थी। उन्नीस सौ चौरासी तक दुनिया में एक लाख से भी ज्यादा एटीएम थे। एक अनुमान के मुताबिक फिलहाल पूरी दुनिया में पैंतीस लाख से भी ज्यादा एटीएम काम कर रहे हैं। आपको ये तो पता चल चुका है कि एटीएम की खोज करने वाले का जन्म भारत में हुआ था। अब जान लेते हैं कि भारत में एटीएम की शुरुआत साल उन्नीस सौ सतासी में हुई थी। भारत में पहला एटीएम एचएसबीसी बैंक ने अपनी मुंबई ब्रांच में लगाया था। तब से लेकर अब तक भारत में दो लाख सात हजार आठ सौ तेरह एटीएम मशीन लग चुकी हैं। भारत में सबसे ज्यादा A T M State Bank of India के हैं। बैंक खाते से पैसे निकालने हो या पैसे जमा करने हो, अकाउंट बैलेंस पता करना हो या ऐसे ही अन्य कोई और काम करना हो, सब कुछ एटीएम से संभव है। आज हम चौबीस घंटे में कभी भी एटीएम मशीन का उपयोग कर पैसे प्राप्त कर सकते हैं। इस बारे में आपकी क्या राय है, हमारे साथ जरूर शेयर करें। साथ ही इस तरह की दूसरी रोचक जानकारियों के लिए हमें फॉलो करते रहें।